वो ऐसे खेलते थे कि मैज को थोड़ा लंबा लेके जाते थे और पता ही नहीं चलता था कि एक ओवर में मैज को फिनिश भी कर देते थे बहुत ज्यादा उसकी विकिट कीपिंग जो है वो आप कहा सकते हैं कि उस जैसी विकिट कीपिंग कोई भी नहीं करता इंडिया के जीत दोनी को कहा जाता है कि वो बहुत अच्छा फिनिशर था और अपने स्टाइल से फिनिश करता था मैज को एसिक्स मार के तो बैटिंग के बारे में क्या ख्याल है मतब दोनी की जो बैटिंग है कौन सी शार्ट फेवरेट है क्या स्टाइल उसका अच्छा लगता था और कैस की फिलिंग्स आपको कैसी आती थी जाब बैटिंग करता था ऐसे खेलते थे कि मैज को थोड़ा लंबा लेके जाते थे और पता ही नहीं चलता था कि एक ओवर में मैज को फिनिश भी कर देते थे ठीक है है हेली कॉप्डर शौरूट का बहुत पक्का शौर आ हर बैस्ट मैंट जो है हर प्लेय कोशिश करता है के मतर स्मय को बास चीज है जो कि आपको शॉर्ट जो फेवरेट है और कौन से ऐसी स्चुएशन होती है जिसमें आपको लगता है कि दोनी जो है वो बड़ा कमाल खेलता है उस जैसे जब जब ही अपना भारती टीम ना जब ही उसकी बैटिंग क्लाप्स की है तो वो बैटिंग को लेकर चल सब की वो फेवरेट चाट है वो असल में उस निकाले भी उस नहीं थे बकाया उसकी एक और है वो पांडिया है उसका बूल मारता है लेकर उस जैसे शाट को ने लगा सकता बैटिंग बहुत अच्छी लगती थी जिस तरह आप क्या सकते हैं कि हेलीकॉप्टर शाट वो बह खेलता है हेलीकॉप्टर शाट वो किसी के पास वो बहुत पूर्स कुलता था लेकिन उसकी जो वो हलीक्टर वाली शाट वह बहुत मशहूर थी चिए और बहुत बड़ा फिनिश यार्ट का मझध कम उसने दो तीन दफा भात फिनिश किया हुआई उसलिक आपक पर लेकिन बहुत अच्छी है आई पील में मतलब के जो कम इन टेटर भी होते थे वह भी बार बार पे इसका जो एना है जिकर करते थे ऐसा ही कहते थे कि जैसे यही नेक्स्ट बाल पर है लिगा रहे हैं विकेट किपिंग का भी हिस्सा होता था जिस तरह वो स्टंप और रन आउट करता था वो मैज का पालसा पलट देते थे बिल्कुल बहुत ज्यादा उसकी विकेट कीपिंग जो है वो आप कह सकते हैं कि उस जैसी विकेट कीविंग कोई भी नी करता ठीक है उसकी लाइन एंड लैंट बहुत अच्छी है को बाल को देख लेते जैज कर लेते थे कि वह सीधी करता था कि इस तरह किस बैर्समेंट को कैसे पकड़ना है अगर 2012 की बात करें तो अगर एमस दोनी विकट की पर होता तो शायद शायद अफरीदी भी वो मैं ना जीता यो इंडिया से शायद अफरीदी ने मैं जीता है वो दो च्छके मार के मार दिए जी जी उनका बहुत पर दो चाहिए वो जो इनका ना एक स्टैल आना ऐसे कार कि वो इस टैल मुझको बहुत पसंद था मैं उस टैल को बहुत लाई करता था जारी बात है कि जो एन उसकी की पिंग वो बहुत अच्छी थी और की पिंग पे वह ऐसे से राया है और रान उत भी करता था कि बैट् एक्टिव रहता था एक्टिवनेस जो आना किर्केट में वो सबसे मैटर ज्यादा करती है कि आर चीज को देखना उसके मुताबक चलना यह सबसे मैटर है तो एज़ा पाकस्तानी अगर आप धोनी को लेजेंड कहें तो क्या आपको लगता है कि लेजेंड कहना चाहिए और सब को कहना चाहिए कि दोनी एक लेजेंड है वर्ल्ड के लिए मैं कहते हूं कि इंडिया पाकस्तान यह बात की बाते हैं जो स्पोर्स में नो एरलीजन नो कल्चर नो कंट्री कुछ भी नहीं होता जस्ट गेम होती है हमारा यही है कि इंडिया के साथ मारे मैच होने इस अच्छा खेलती है हमारी कुछ हैं कमजोरी है इंचालों वह भी दूर हो जाएंगी हमें वह कोई मसला नहीं है कि इंडिया के लेकिन वह अच्छे स्टार रहें दोनों स्टार अच्छे प्लेएर ने एक लेजेंड है भारत में भी है पुरी दुनिया में यह इससे कोई नहीं कर सकता कि वह लेजेंड नहीं है वह लेजेंड था और रहेगा बिलकुल मानना चाहिए दोनी एक लेजेंड है हमारे चाहिए बेश्चा उनके साथ जैसे भी तालुका आते हैं लेकिन एक अच्छा क्रिक्टर है तो हमें उसको बिलकुल जी मुझे लगता है वह क्या एज़ा पाकस्तानी आपको भी मैयूसी हुई है दुख हुआ है कि दोनी जल्दी चला गया है दुख हुआ है लेकिन यह कि थोड़ा सा सोचना चाहिए कि इंडिया के फास बहुत ज्यादा प्लेयर है ठीक है उनको अपनी सोच उनकी होगी कि यंग को मौका दे रहे है तो वो कोचिंग करेंगे जा क्या थोड़ा रेस्ट करना चाहते हैं वो ठीक करने उनकी काफी टाइम हो गया था कि किसी यंग को चलो मौका मिल जाए दुखी तो नहीं हुआ क्यों कि जिसे में किर्केट खिलनी है जैरी बात उसने लिटाय तो होना है ना उस दुख के बात बहुत ज्यादा है दोनी वेस्टी पॉरिश करके गया हुआ है टीम सारी को टीम उनके बहुत जादा स्ट्रॉंग है कोई मसले हैं वो बस दुखी ना हो बाइप टीम को सपोर्ट करेंगे बिल्कुल उनने काफी क्रिकेट खेल लिया लेकिन उनकी किर्केट अभी बाकी थी उनको खेलना चाहिए था वो टीम में अपना काफी अच्छा कर रहे थे तो टी ट्वन्टी वःटा तो और वेक्ट आप और लेक्ट आपको बहुत आखिए थे उनकी कीपरिंग आप क्या सकते हैं बहुत चाहती है इने बहुत सारे मैचशे हैं जो जितवाई हैं सिंगल अ चाहिद खान अफरीदी उसने किर्केट चोड़ी उसके बाद हमें उमीद थी कि चलो दोनी को देखते हैं अब दोनी भी चला गया अब किर्केट का वो मज़ा नहीं आए गया किर्केट अफसल में किर्केट खताम हो चुछी है जी मुझे यह उमीद नहीं थी कभी ना दोनी अब भी कर्केट चोड़ जाएगा लेकिन उनका सुना ना भी उन्होंने करकेट चोड़ दी है मुझे बहुत अफसरो सवा कैप्टन जो है उसकी कोई रिप्लेसमेंट है लगता है को दोनी जैसा कैप्टन फिर आएगा इंडिया के पास तोनी जैसा कैप्टन तो नहीं कह स अब देखते हैं लेकिन रोई शर्मा जो है वो काफी अच्छा उनकी तरफ से आए वो रिप्लेसमेंट कर जाएगा कर जाएगा आए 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 आए